धनंजय गिरी जी भारतीय जनता पार्टी से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। धनंजय जी, आपका बहुत स्वागत है IndiaTV पर। अरविंद वाजपेयी जी एलजेपी रामविलास पार्टी से हमारे मेहमान हैं। अरविंद जी, स्वागत आपका भी, भी। अनुप्रिया जी jdu से जुड़ रही हैं हमारे साथ। एजिया यादव जी rjd से हमारे साथ जुड़ने जा रही हैं और श्याम सुंदर सरन जी हम पार्टी से इस वक्त हमारे मेहमान हैं। धनंजय जी, अभी विनोद तावड़े जी से सवाल पूछा गया, उन्होंने इनकार किया कुछ भी कहने से। पार्टी को लेकर के साफ कहा जा रहा है कि आप सरकार बना रहे हैं नीतीश कुमार के साथ। आ, कुछ तो इस पर अब आप खुलकर बोलना चाहिए आप लोगों को। क्या स्टैंड है bjp का?
नहीं सौरभ जी, देखिए हमारे लिए क्या है कि हम लोग के लिए लोकतंत्र कोई चुनावी अवधारणा नहीं बल्कि जीवन मूल्य है। बिहार में हम लगातार सरकार में जब नीतीश कुमार के साथ पहले रहे हैं तो सरकार से रहने से ज्यादा हमारे लिए सरोकार में रहना है। राजनीति में हम सरोकार रखते हैं सबसे ज्यादा। और नीतीश कुमार जी के जीवन की पूरी अगर आप यात्रा देखें तो क्या है, जंगल राज के खिलाफ जो बानगी थी बिहार में, जो Lalu Yadav का पीरियड था, उसके खिलाफ जो लड़ाई नीतीश कुमार लड़ी वही उनकी पूरे जीवन की यात्रा है। और वो उसके अनकंफर्टेबल है या सहज है, या अभी नीरज कुमार जी का बयान मैं आप ही के चैनल पे सुन रहा था कि नौकरी के बदले जमीन जायदाद और क्या क्या इल्जाम वो लगा रहे थे। तो ये उनके आपस में नीतीश जी अनकंफर्टेबल है क्या है नहीं है वो तो उस वक्त बताएगा। और भारतीय जनता पार्टी तो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक महायान चल रहा है, एक महाअभियान चल रहा है। हम लंबे सफर के मुसाफिर हैं, भारत को समृद्ध राष्ट्र बनाने तक का नरेंद्र मोदी का सपना है और लगातार हम परम वैभव तक जाने तक लगे हुए हैं। लंबी दूरी की ट्रेन है, जो इसमें आना चाहे नेक नियत के साथ इसमें बैठना चाहे उसका स्वागत करेंगे।
नहीं देखिए, वो आ रहे हैं, इसमें तो कोई अब संदेह नहीं रह गया है। आपकी पार्टी खुलकर इसको कंफर्म नहीं कर रही है। तो मैं तो साफ पूछ रहा हूं आपसे, आप नीतीश कुमार के साथ मिलकर सरकार बनाने जा रहे हैं, नीतीश कुमार इस्तीफा देंगे, फिर आपकी सरकार बनेगी उनके साथ, कंफर्म कर सकते हैं इस बात को?
देखिए कल क्या होगा आने वाली परिस्थितियों पर तय होगा, लेकिन हम लोग नीतीश कुमार के साथ लंबे समय तक यात्रा किए हैं और नीतीश कुमार के पूरे जीवन की यात्रा में भाजपा के कार्यकर्ताओं ने प्राणों की वर्तिका बना करके बिहार के जंगल राज को मिटाने के लिए हम लोगों ने अपने आप को कुर्बानी दी है।
नहीं
हमारे कार्यकर्ताओं ने जानों प्राणों की आहुति दी है और तब बिहार को जंगल राज से मुक्त कराया गया है। इसलिए बिहार को दोबारा बुद्ध के बिहार को बुद्धू का बिहार नहीं बनने देने के लिए हम लोग संकल्प हैं, उसके लिए कार्यरत हैं और लगातार। और बिहार को लालू के ललटेन और लालटेन दोनों से बचाना बेहद जरूरी है। जैसा नीरज कुमार अभी आपके सामने कह रहे थे ऑन कैमरा की जमीन के बदले नौकरी के बदले जमीन मकान, ये सब। सौरभ जी, बिहार में एक बहुत बड़ा डाकू हुआ, उसका नाम हुआ करता था उंगली मार, लेकिन एक्चुअल नाम उसका अहिंसक था। बिहार में उसी तरह से एक परिवार हुआ जिसने नाम दिया सामाजिक न्याय, लेकिन नौकरी के नाम पर उन लोगों ने दूसरे की जमीन जायदाद मकान दुकान घर सब कुछ लेकर के अपने गले में लटका लिया।
जी।
तो सामाजिक न्याय के नाम पर जो ये गले में लट जो लोगों की संपत्तियां लटकाए हुए परिवार है, जो पॉलिटिकल फार्मिंग कर रहे हैं लोग अपने परिवार के लिए ही सारा कुछ परिवार से शुरू और परिवार पे खत्म, उससे बिहार को मुक्ति चाहिए। बिहार के तेरह करोड़ आवाम के हित में जो होगा वो हम करेंगे।
ठीक है, सब बातें मैं तो ठीक है, देखिए मैं फिर पूछ रहा हूं धनंजय जी आपसे, क्या है ऐसा, कहां मामला फंसा हुआ है जो आप अभी खुलकर नहीं बोल पा रहे हैं, कहां अटकी है बात?
सौरभ जी, आप नामचीन पत्रकार हैं देश के और ऐसी कोई बात नहीं है जो बहुत सी बातें तो हम लोग आपसे भी जानते हैं, लेकिन चीजें चल रही हैं, अच्छे पैटर्न पर है, कुछ देर की खामोशियाँ हैं, फिर शोर आएगा, वक्त थोड़ा ठहरा है, फिर सच निकल के आएगा।
ठीक। एजे जी से मैं पूछ लेता हूँ, अभी अब jdu जो है खुलकर कह रही है कि rjd को नौकरियों के बदले जमीन लेने की पुरानी आदत है, लेकिन nitish kumar ने लाखों सरकारी पद बनाए और उस पर भर्तियाँ भी कर दी, यहाँ इनका कुछ नहीं चल पाया, इसीलिए बेचैनी है।
आप मुझे दोबारा कनेक्ट करेंगे क्या?
एजिया जी,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, आज नीरज कुमार जी क्या बोल रहे हैं, इस पे टिप्पणी देने की जरूरत नहीं है। ये जबरदस्ती तेजस्वी जी बोले कि हम 10 लाख हम सरकार में आएँगे तो 10 लाख नौकरी देंगे। 70 दिनों के अंदर ये सवा दो लाख टीचरों की बहाली की, गृह विभाग में वैकेंसी निकले, स्वास्थ्य विभाग में वैकेंसी निकल निकल रहा था, साढ़े चार हजार टीचरों को राजकर्मी का दर्जा दिया। ये मैं नहीं बोल रही हूँ, बिहार की पूरी जनता बोल रही है। अब नीरज कुमार जी इसमें कुछ एक लगाना चाह रहे हैं, वो क्रेडिट लेना चाह रहे हो, तो इसका जवाब तो वो देंगे। आप किसी भी पब्लिक बिहार की जनता से पूछ ले, सबका मानना है कि इतने कम दिनों में सवा दो लाख नौकरी कोई और नहीं दे सकता था, तेजस्वी जी ही टीचर की, को, की नियुक्ति पत्र दी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
एजिया जी बात क्रेडिट लेने की नहीं है, वो तो आप पर इल्जाम लगा रहे हैं, वो आप वो ये कह रहे हैं कि ये पार्टी भ्रष्टाचार की आदी है।
और जितने शिक्षक की नियुक्ति हुई है, आज सब कमा रहे हैं, सैलरी उठा रहे हैं, उनका परिवार अच्छा से चल रहा है, वो खुश। आप पूछे जाकर के किसी शिक्षक से क्या उसके बदले लैंड जमीन ली गई है, घर लिया गया है, आप डायरेक्टली जाकर के उन शिक्षकों से पूछे और आपको पता चल जाएगा कि सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है और इल्जाम बेवजह क्यों लगाया जा रहा है।
नहीं नहीं, लेकिन उन्होंने ये भूमिका बना ली है।
इसका जवाब तो आपको शिक्षक खुद दे देंगे, जो इतनी बहाली हुई उनसे खुद जाकर रख के आप पूछे, जवाब वो दे देंगे।
एजा जी, एजा जी, उन्होंने, मेरी बात सुनिए प्लीज, उन्होंने ये भूमिका बना ली है आपसे अलग होने की कि हम हम उनसे भी जनता पूछेगी ना कि आप क्यों अलग हुए, तो ये उसकी भूमिका लग रही है कि वो ये आरोप लगा रहे हैं कि ये तो भ्रष्टाचारी लोग हैं, भ्रष्टाचारी पार्टी है।
कितने वो खुश है नौकरी पा करके, कितने अच्छे से वो काम कर रहे हैं। बिल्कुल, बोलने को जब कुछ नहीं है तो इल्जाम लगा देना है, और इल्जाम भी ऐसा कि कोई मानेगा ही नहीं। अब जाके अभी जो ताजा बहालियाँ हुई है, नियुक्ति पत्र जिनको मिला है, जो शिक्षक स्कूल में पढ़ा रहे हैं, आप किसी एक को उठा करके पूछिए इसमें कितनी सच्चाई है। ये बेबुनियादी बात बोल करके समाज में एक कंफ्यूजन की स्थिति पैदा नहीं करनी चाहिए। नीरज जी जो बोलना चाहते हैं वो साफ बोले, वो साफ साफ बताएँ कि किस शिक्षक से लिया गया, वही ना बताएँगे। जब इल्जाम वो लगा रहे हैं तो उन्हीं से पूछिए किन किन से लिया गया।
नहीं, लेकिन ये सरकार आपकी बदौलत चल रही है, आप इसमें सीनियर पार्टनर हैं, अब वो इल्जाम आपके ऊपर लगा रहे हैं, तो ये तो आपकी पार्टी को सीधे nitish kumar से पूछना चाहिए ना। तीन दिन से वो खामोश हैं, कुछ बोल ही नहीं रहे।
बिल्कुल, आप माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछे ना, एक प्रवक्ता इस तरह के इल्जाम लगा, लगा रहे हैं जो कि बेबुनियाद है। आप तो सीधे, आप तो आप सीधे जाए शिक्षक से पूछे, आपको साक्ष्य मिल जाएगा। जब से तेजस्वी जी सरकार में आए, हर लोग का मानना है कि शिक्षकों की को नियुक्ति पत्र मिला, शिक्षक स्कूल में बढ़े, रोजगार मिला, गृह विभाग में हुआ कि नहीं। आप मानदेय देखें, आप आंगनवाड़ी की जो सेविका है उनका मानदेय
मैं सुन नहीं पा रही हूँ डिबेट को। हेलो।
जी ठीक है।
बढ़ा, हर हर जगह ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हुआ। जो ह्यूमन रिसोर्स का डेवलपमेंट नहीं हो रहा था, ये सच्चाई है कि तेजस्वी जी को सरकार में आने पे ह्यूमन रिसोर्स का डेवलपमेंट हुआ।
आप अभी भी आप अभी भी नीतीश कुमार जी के बारे में कुछ बोलने से बच रही हैं?
ह्यूमन रिसोर्स एक क्वालिटी ह्यूमन रिसोर्स बने, उनको रोजगार मिला। युवा जो भटक रहे थे, जो पढ़ लिख कर भी भटक रहे थे, उसमें से सवा दो को तो टीचर्स बनाए गए।
एजा जी आप मैं ये आपसे जानना चाहता हूं, आप अभी भी नीतीश कुमार जी से को, को डायरेक्टली उनका नाम लेने से, उनके बारे में कुछ बोलने से बच रही हैं क्या?
अब पुलिस वाले विभाग में भी देखिए, उसमें भी कितने लोग आ रहे हैं।
जो कुछ हो रहा है नीतीश कुमार जी की जानकारी के बगैर तो नहीं हो रहा है?
अब ये तो jdu वाले ही बताएंगे ना कि क्या जानकारी में हो रहा है, क्या जानकारी में नहीं हो रहा है। मैं तो एक पब्लिक की बात बोल रही हूँ, बिहार की जनता की हैसियत से बोल रही हूँ। आप जाइए बिहार की जनता के बीच और पूछिए किन शिक्षक से जमीन लिखवाए गए, मकान लिखवाए गए, और तब आप उसको सामने बताइए हम लोग को।
ठीक है, देखिए फिलहाल तो अनुप्रिया जी jdu से हैं, मैं उनसे पूछता हूं। आपके आपके साथी प्रवक्ता पार्टी के नीरज कुमार वो कह रहे हैं कि ये लोग तो जमीनों के नौकरियों के बदले जमीन लेने वाले आदमी हैं, ऐसा कुछ बिहार में कर नहीं पा रहे हैं, इसीलिए बेचैन है, इसीलिए अनर्गल बातें कर रहे हैं। ये तो आपसे पूछना चाह रहे हैं, क्लैरिटी दें, ये क्लैरिटी चाह रहे हैं आपसे।
कौन सी अनर्गल बात सौरभ जी? आप पूछे कौन सी अनर्गल बात हो रही है? हम लोग तो इतने अच्छे से सरकार में हैं, चला रहे हैं।
जी ये अनुप्रिया जी बताएं। एजा जी एक मिनट, अनु अनुप्रिया जी इसका उत्तर दें।
आप स्वास्थ्य विभाग देखिए कितना अच्छा हो गया है, कभी अनर्गल बयान हुआ।
अनुप्रिया जी
देखिए सौरभ जी, मुझे लगता है जी मेरी आवाज आ रही है?
तेजस्वी जी आ, किस रैंडम चेकिंग में अस्पतालों में गए, पीएमसीएच में गए, हर जगह विकास हो रहा है।
आपकी आवाज आ रही है। एजा जी प्लीज सुनिएगा, jdu की प्रवक्ता अनुप्रिया जी बोल रही हैं, बोलिए अनुप्रिया जी।
मिशन 60 लागू हुआ, आप देखिए मिशन 60 लागू हुआ, सब कुछ अच्छे से हो रहा है।
नहीं सौरभ जी देखिए, मुझे लगता है कि जो बातें मीडिया के घराने से और जिस तरह से एक राष्ट्रीय प्रवक्ता होने के नाते झाजी ने जो पूछा, मुझे लगता है कि ऐसी स्थिति होनी नहीं चाहिए थी। और लगातार उनके साथ में वो तो पूछ रहे थे, लेकिन कुछ नेताओं ने तो अब टीका टिप्पणी करने लगे, बयान देने लगे। महागठबंधन की सरकार चल रही है, आपके मन में संशय किस बात को लेकर के हो गई है? लेकिन निश्चित तौर पर मैं यह कहूंगी कि इंडिया अलायंस के अंदर में जो स्थितियां हैं, जिस तरह से माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसको लेकर के खड़ा किया और चलने का प्रयास कर रहे थे, उसमें अब दलों की जो स्थिति है वो अपनी स्थिति को तय नहीं कर पा रही है, जहां पे हम अभी लोकसभा चुनाव को लेकर के हैं। और जो संशय हो रही है, संशय आपको क्लियर करनी है कि आप क्या करेंगे नहीं करेंगे। हमारे मन में कोई संशय नहीं है।
अरे
आप पे अभी तक हमारे किसी भी नेताओं के, शीर्ष नेताओं के किसी का बयान आपने नहीं सुना होगा।
अनु
मैं आपको फिर कहती हूँ कि हमारे नेता nitish kumar जी या हमारे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष या हमारे मंत्री विजय चौधरी जी या विजेंद्र यादव जी, अशोक चौधरी जी, किसी ने कुछ नहीं कहा अभी तक। ये तो मीडिया, मीडिया के सूत्रों से जो सवालों सवालों से मैंने मैंने उनके मैंने उनकी बातों को भी सुना नहीं है।
नीरज कुमार कौन है? अनुप्रिया जी नीरज कुमार क्या है, कौन है आपकी पार्टी में?
सॉरी, मैं आपके डिबेट को लेट से ज्वाइन किया, मैंने सुना नहीं है। आ, उन्होंने क्या बोला मैं सुना नहीं है।
मैं आपको सुनवा देता हूं, वो वो किसी जिम्मेदार पद पर हैं पार्टी में?
देखिए निश्चित तो मैं फिर कह रही हूँ, मैं फिर कह रही हूँ, मैं फिर कह रही हूँ कि हमारे नेता के खिलाफ में अगर आप सीधे वार कीजिएगा तो निश्चित तौर पे हम उनके साथी हैं, उनके उनके प्रवक्ता हैं, हम उनके छवि को, आपके प्रयासों को हम
अनुप्रिया जी अनुप्रिया जी, तीन दिन से पूरा देश का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि नीतीश कुमार गठबंधन छोड़कर बीजेपी के साथ जा रहे हैं, सरकार बना रहे हैं। आपकी तरफ से कभी इस पर कोई सीनियर लेवल पर जितने नेताओं के आपने नाम लिए, किसी ने इसका खंडन नहीं किया है। मैं आपको नीरज कुमार जी की बात सुनवा रहा हूं क्योंकि आज आपको बताना पड़ेगा कि हो क्या रहा है बिहार के अंदर। नीरज जी की बात सुनवा दीजिए अनुप्रिया जी को प्लीज।
राजद नेतृत्व बेचैन है। बेचैनी का कारण साफ है कि चूंकि इन लोगों की आदत में शुमार रहा है नौकरी के बदले जमीन लेने का, तो दो लाख पंद्रह हजार शिक्षकों की बहाली जो तय सीमा में माननीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हुआ, जिसमें न पदस्थापन में चल पाया न नौकरी देने में चल पाया, तो स्वाभाविक है अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। अनर्गल प्रलाप पर रोक लगाइए, वरना अंजाम इसका राजनीति में बेहतर नहीं होगा।
बोलिए अनुप्रिया जी, तो आप कहना चाहते हैं कि भ्रष्टाचारी लोग हैं?
नहीं सौरभ जी, मुझे लगता है कि आपने बीजे rjd के कई नेताओं का बयान सुना होगा जिसमें उन्होंने हमारे नेता के ऊपर में टीका टिप्पणी की है और ठीक कहा हमारे नेता ने, हमारे प्रवक्ता ने, हमारे मुख्य प्रवक्ता ने कहा कि आप अनर्गल प्रलाप मत कीजिए। महागठबंधन की सरकार जो चल रही थी बहुत ही स्मूथली चल रही थी। आपकी क्या मंशा है, आपकी क्या छटपटाहट है कि आप इस तरह से हमारे नेता के ऊपर बोल रहे हैं? हम तो सीधा सवाल पूछूंगा, आज यहाँ इजा यादव भी है, मैं पूछूंगी उनसे क्यों उनके नेताओं ने कहा कि वह पापी कह रहे हैं नीतीश कुमार जी को? क्या हमारे नेताओं ने क्या बयान दिया, कुछ कहा? आप राष्ट्रीय जितने भी हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं या मुझे लगता है कि सरकारी कार्यक्रम चल रहे हैं उसमें आप भी आमंत्रित थे, आप नहीं पहुंचे, ये आपकी क्या मजबूरी हो सकती है? लेकिन आप हमारे नेता के ऊपर में किसी तरह की बात करेंगे तो हम सवाल पूछेंगे और मैं आपको कहूंगी भी कि आपको बचना चाहिए कि हमारे नेता पर किसी तरह के सवाल उठाने से, क्योंकि हमारे किसी भी नेता ने कुछ कहा नहीं है।
एजे जी, एजे जी जवाब दें,
सौरभ जी, अभी मैं नीरज जी का बयान पहले भी सुनी, अभी भी सुने, आरोप इल्जाम तो वो लगा रहे हैं।
मैं सुन नहीं पा रही हूँ
और उस समय भी मैं बोली किसी एक शिक्षक को उठा करके पूछे किनका जमीन लिया
सौरभ जी, मैं सुन नहीं पा रही हूँ।
उनको ऑडियो दीजिए प्लीज।
गया, और तब तब आप तब पर्दाफाश हो जाएगा। बे बेवजह इल्जाम लगाने से आरोप कुछ है नहीं तो इल्जाम लगा दो। अरे आप बचना चाहते हैं तो बचे, आप झूठा आरोप तो ना लगाएं, इतना नीचे तो ना गिरे कि इस तरह का आपको इल्जाम लगाना पड़े बेबुनियाद। किस बेसिस पे आप बोल रहे हैं? आज तो जनता धन्यवाद दे रही है तेजस्वी जी को, जो यु, युवक हैं, जो बेरोजगार थे, बीएड करके, डीएलएड करके, सीटेट पास करके जो बेरोजगार घूम रहे थे, वो तो धन्यवाद दे रहे हैं कि आज उनके घर में तीस हजार, पैंतीस हजार, चालीस हजार रुपए हर मंथ आ रहे हैं। तो ये नीरज जी के मात्र बोल देने से ये साबित नहीं हो जाता है। कुछ भी बोल देंगे, अनर्गल बयान तो वो कर रहे हैं और दूसरे को बोल रहे हैं अनर्गल बयान, इसमें जरा भी सच्चाई नहीं है। अगर सच्चाई है तो इसे आप प्रूफ करें, मैं चैलेंज करती हूँ नीरज जी से, आप प्रूफ करें, अनर्गल बयान न करें। बहुत स्मूथली दोनों पार्टी चल रही थी, हर काम हो रहा था, स्वास्थ्य में, शिक्षा में नौकरियां हो रही थी, हर चीज अच्छे से चल रहा था, अनर्गल बयान तो आपने शुरू कर दिया।
आप उन पर इल्जाम लगा रहे हैं, वो आप पर इल्जाम लगा रहे हैं, सवाल किसने क्या कह दिया इसका नहीं है। एजा जी, जनता, बिहार की जनता पूछ रही है कि हम लोगों को, हम लोगों को मूर्ख ना समझें, हमें बताइए कि आखिर इस वक्त सरकार में है कौन? रिपोर्ट किया जा रहा है, लालू जी नीतीश कुमार को फ़ोन कर रहे हैं, वो फ़ोन नहीं उठा रहे हैं।
अब नीतीश कुमार जी फ़ोन नहीं उठा रहे हैं तो इसका जवाब तो नीरज कुमार जी देंगे कि वो फ़ोन नहीं उठा रहे हैं क्यों? लालू प्रसाद यादव जी फ़ोन कर रहे हैं, फ़ोन जो नहीं उठा रहा है, आप उनके पार्टी के प्रवक्ता से पूछे ना कि फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हैं।
अच्छा तो आप जितना आपका पक्ष है उतना तो बताइए, लालू जी ने फ़ोन किया, नीतीश कुमार ने जवाब नहीं दिया।
मैं तो आपके, हम तो मैं तो मीडिया के सूत्रों से ही सुनने को मिला कि वो फ़ोन की और नीतीश कुमार ने फ़ोन नहीं उठाया, और कोई सूत्र से हमको पता नहीं चला। आज आपके सूत्र से सुने कि तेरह कांग्रेस नेता मोबाइल बंद किए हुए हैं, पूछने पे पता चला कि सब पूर्णिया में सभा में है, तो आपके सूत्र भी तो गलत होते हैं। तो अगर नीतीश कुमार जी फ़ोन नहीं उठा रहे हैं तो आप नीरज कुमार जी से पूछ लीजिए इसमें कहाँ तक क्या सच्चाई है, वही बताएँगे।
अनुप्रिया जी, मुझे जरा बिहार की जनता के लिए बताइए, आप गठबंधन की सरकार चलाते रहेंगे? यहाँ तो खबर चल रही है कि इस्तीफा देंगे और कल परसों में शपथ ले लेंगे दोबारा नीतीश जी बीजेपी के साथ। खबर गलत है ये?
सौरभ जी, मैं जनता दल यूनाइटेड की प्रदेश प्रवक्ता हूँ और जो वर्तमान की स्थिति है मैं उस पर बोल सकती हूँ। मैं भविष्य वक्ता तो हूँ नहीं कि मैं बताऊँगी कल क्या होगा नहीं होगा, लेकिन निश्चित तौर पर मैं एक बात आश्वस्त करती हूँ कि बिहार में हमारे नेता माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ में बिहार एक अच्छी दिशा में और न्याय के साथ विकास में चलेगी। और माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा बिहार की जनता के लिए चिंतित है और निश्चित तौर पे यहाँ पे सात निश्चय पार्ट टू के तहत कार्य चल रहे हैं, जिससे जनता जो है यहाँ पे
अरे अनुप्रिया जी, अब वो बिहार की जनता के लिए तब चिंतित थे जब rjd जब rjd के साथ गए थे, या अब जब यहाँ बीजेपी में आ रहे हैं साथ में तब चिंतित हैं। ये तो जनता को नहीं समझ में आ रहा ना, क्योंकि आप आप तो कभी भी कुछ कर लेते हैं। चुनाव लड़ते हैं लड़ते हैं rjd के साथ, सरकार बीजेपी के साथ बना लेते हैं, बीजेपी के साथ चुनाव लड़ते हैं, फिर rjd के पास चले जाते हैं, फिर अच्छा नहीं लगता कोई तो फिर बीजेपी के पास आ जाते हैं।
सौरभ
आपने तो मज़ाक बना दिया है।
सौरभ जी सौरभ जी सौरभ जी मुझे एक बात बताएँगे, आप आप बहुत ही सीनियर पत्रकार हैं, आप मुझे ये बताते कि आपने मुझसे एक सवाल ज़रूर कहा कि आपके किसी नेता ने खंडन नहीं किया है, लेकिन क्या किसी नेता ने बयान दिया है क्या? लेकिन आपने बीजेपी के तमाम नेताओं के बयान सुन रहे होंगे, उनके यहाँ आनंद फानन में बैठक चल रही, तो मुझे लगता है कि उनसे सवाल पूछिए। हम तो कहीं बात ही नहीं कर रहे किसी बात को लेकर के, कहीं दरवाजे खोले बंद किए जा रहे हैं, वो तो उधर की सवालें हो रही है ना। हम तो कल भी, मैं फिर कहती हूँ, आज भी आपने देखा होगा कि हमारे नेता गए हैं कि सरकारी कार्यक्रम में, कल भी थे परसों भी थे, तो लगातार सरकारी कार्यक्रम में हो रही है। आप फिर मुझसे पूछेंगे कि आपकी पार्टी की बैठक चल रही थी परसों, तो हमारे नेता बिहार के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लोकसभा चुनाव नजदीक है, कई गतिविधियाँ चल रही हैं।
चलिए ठीक है, आपने बीजेपी के पाले में गेंद डाल दी। एक बार फिर धनंजय जी के पास जा रहा हूं, फिर अरविंद जी, श्याम सुंदर जी में आता हूं। बहुत देर आपसे आपको इंतजार कराया। वो कह रही है आप बताइए, बीजेपी वाले बताएँ किसके लिए दरवाजे खोल रहे हैं, हमने तो खटखटाया नहीं। धनंजय जी,
सौरभ जी देखिए, भारतीय जनता पार्टी सिर्फ एक दल, राजनीतिक दल नहीं है, बल्कि भारतीय जनमानस के सदियों से व्यथित दमित आकांक्षाओं का एहसास है, उनको मूर्तिमान करने का एक प्रयास है। भारतीय संस्कृति को स्थापित करने का विश्वास है, भारतीय चिंतन धारा का वैश्विक विस्तार है और दल दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है। और हम इसलिए मजबूत नहीं है कि हमारे पास बहुत ताकत है, हम इसलिए मजबूत है कि हमारे पास संभावनाएं बहुत है। असीम संभावनाओं को समेटे हुए नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ये नयान महायान चल रहा है और इस यान में जो भी हमारे साथ आना चाहता है, नेक नियत से आना चाहता है, हम उसका स्वागत करते हैं। इसके अलावा कुछ नहीं, भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनमानस के साथ है।
अच्छा, नियत तो हम बाद में देख लेंगे, आप पहले इतनी पुष्टि कर दीजिए कि आना चाह रहे हैं ना।
देखिए, ये तो आपके चैनलों के और तमाम सुबह के शाम तक खबरों में जो खबर, जो खबरों की बाढ़ आई हुई है तो यही बता रही है। जो खबरों के लगातार अगर माने, जैसे आपके सब चैनलों पे या तमाम चैनलों पे, हम लोग भी कल से इसी पर, इसी विषय पर डिबेट कर रहे हैं, तो जहां आग होती है वहीं धुआं होता है, कुछ ऐसे तो हो नहीं सकता।
ठीक है जी, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। आपने कम से कम इतना कहा, जहां आग लगी है वहीं से धुआं उठेगा, मतलब ये सब कुछ हो रहा है। धनंजय जी ने इतना तो कंफर्म कर दिया। अब अनुप्रिया जी अभी भी ना कुछ बोलना चाहें तो उनकी बात है, लेकिन मुझे मालूम है अरविंद वाजपेयी जी बिल्कुल लाग लपेट के हमको बता देंगे बिहार में क्या सियासी ड्रामा चल रहा है। बताइए प्लीज अरविंद जी।
देखिए ऐसा है सौरभ जी, बिहार में जो राजनीतिक घटना चक्र चल रहा है उसके संज्ञान हमने भी लिया है, because हम लोग पॉलिटिकल पार्टी बिहार में पूरी मुस्तैदी से काम करते हैं। लेकिन एक बात तो बड़ी क्लियर होगी कि भ्रष्टाचार जो निकल के आ रहा है सामने, तो उसमें केंद्रीय एजेंसियां इनके खिलाफ जांच भी करेंगी, भ्रष्टाचार हुआ कि नहीं हुआ और हुआ तो किसने किया। यही मुद्दा है बीजेपी का कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई नहीं छोड़ेंगे। आने जाने का उसमें भी बताता हूँ, आने जाने का भी बताता हूँ आपको। आने जाने का जहां तक सवाल है ना, नीतीश बाबू का इतिहास देख लो, वो तो लास्ट मिनट तक कहते रहेंगे हम नहीं जा रहे, हम इनको, हमको ये पद नहीं चाहिए, हम मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे, और दबा से बैठ जाते हैं। तो जिस आदमी का इतिहास ऐसा है उसको आप क्या आकलन करेंगे? ये तो तय मान के चलिए कि नीतीश कुमार पलटने के लिए तैयार बैठे हैं। अब ये बीजेपी के ऊपर है कि बीजेपी उनको सपोर्ट करेगी नहीं करेगी, किन शर्तों पे करेगी। अमित शाह जी ने दिया है उस पर स्टेटमेंट, कोई प्रस्ताव आएगा तो विचार करेंगे, मतलब दरवाजे इधर भी खुले हैं, लेकिन अभी अंतिम निर्णय कहीं से नहीं आया है, ये भी ध्यान रखिएगा। नीतीश बाबू
अरे उस घर के, उस घर के एक सदस्य आप भी तो हैं nda के, आपको कोई एतराज नहीं है?
हम तो एक नहीं, नहीं, अलायंस पार्टनर है। देखिए बीजेपी बड़ी पार्टी है, अलायंस है, बीजेपी बड़ी पार्टी होने के नाते अलायंस से पूछेगी तो अलायंस उपयुक्त जवाब देंगे, उपयुक्त सलाह भी देंगे कि नीतीश बाबू आने से क्या फायदा होगा, नुकसान होगा।
हो अरविंद जी, चिराग जी की तो बात हो चुकी ना, क्या निकला निष्कर्ष?
तो सौरभ जी इसी अलायंस से लड़े थे और उस अलायंस में हम भी थे, हमको सात सीटें मिली थी, सात में से छह हम जीत के आए थे, तो हमको क्या फर्क पड़ता है, आ जाए तो ठीक है, ना आ जाए तो ठीक है। फर्क पड़ेगा बीजेपी को क्योंकि इनकी टारगेट है चार सौ के पार, और वो राजनीतिक इच्छा शक्ति के ऊपर डिपेंड करता है कि बीजेपी क्या निर्णय करती है।
ठीक है।
बीजेपी का जो निर्णय होगा हम उसके साथ बाकायदा करें बीइंग ए अलायंस पार्टनर।
हम्म।
लेकिन अगर हमारे राजनीतिक पार्टी और राजनीतिक हितों को क्षति पहुंचाने की कोशिश की जाएगी तो हम उचित समय पे उचित निर्णय भी लेने में सक्षम है, बिकॉज हम एक राजनीतिक पार्टी होने के नाते हमारा अपना कैडर है, अपना झंडा है, अपना नेता है।
आप आप कह रहे हैं हमारा हिस्सा ना, हमारा हिस्सा ना दिया जाए किसी को।
किसी को नहीं अधिकार है, ना बड़ी पार्टी को ना छोटी पार्टी को, मर्यादा में रहना पड़ेगा सबको।
ठीक है। ठीक है।
और यही खूबसूरती है बीजेपी की अलायंस, खूबसूरती है।
चलिए ठीक। एक ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा अरविंद जी, आपने भी बड़ा साफ कह दिया ये बीजेपी का फैसला है, लेकिन हम इस, अपना हिस्सा किसी को नहीं देंगे। अभी तो चुनाव आ रहा है, मतलब हम जितना सीटों पर लड़ना, लड़ने वाले थे उतने पर लड़ेंगे। धनंजय जी ने बीजेपी से ये कह ही दिया कि जहां धुआं उठा है तो आग लगी ही होगी कहीं ना कहीं। अनुप्रिया जी लेकिन खुलकर कुछ नहीं कह रही है, rjd की प्रवक्ता पूछ रही है, बताइए हम पर किस बुनियाद पर आरोप लगाया है भ्रष्टाचार का, इसका सफाई jdu को देनी पड़ेगी। हम पार्टी के प्रवक्ता भी हमारे बीच में श्याम सुंदर जी, और उनको, उनसे भी इस पर सलाह मशवरा हुआ है, उनकी पार्टी से भी, उनके पास जाएंगे। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं हम, लेकिन आप बिहार के इस सबसे बड़े सियासी ड्रामे पर देख रहे हैं IndiaTV की नॉन स्टॉप कवरेज। लौटते हैं जल्द। स्वागत है, आप देख रहे हैं बिहार में जो इस वक्त सियासी घटनाक्रम चल रहा है उस पर IndiaTV की कवरेज और मेहमानों के बीच हमारी चर्चा भी जारी है। बीजेपी से, rjd से, jdu से, हम पार्टी से हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। मैं श्याम सुंदर जी के पास जाना चाहता हूं। चर्चाएं तो ये भी चल रही थी श्याम सुंदर जी, आपने देखा होगा टीवी चैनलों पर हेडलाइन थी कि Lalu Yadav जी जो हैं आपके चार विधायकों पर नजर रखे हुए हैं, वो चाहते हैं आप उनके साथ मिल जाएं जाकर। श्याम सुंदर जी, मेरी आवाज आपको मिल रही है? फोन कनेक्टेड नहीं है शायद, उन तक आवाज हमारी नहीं पहुंच रही है। एक बार फिर एजय यादव जी rjd से हमारे साथ हैं। एजय जी, अभी आपके विधायकों की बैठक खत्म हुई, मनोज झा ने बाहर निकलकर इतना बोला कि जिस सरकार का सृजन हमने किया है उस बच्चे की हत्या हम नहीं कर सकते। बड़ा आप ये कहना चाहते हैं कि हम जहां थे वहीं हैं, तो ये स्पष्ट करें, jdu वाले बताएं ये क्या कर रहे हैं।
देखिए सौरभ जी, बात सही है, जब से rjd सरकार में आई है उसके पहले तो शिक्षकों की बहाली नहीं हुई, उसके पहले तो क्वेश्चन पेपर्स लीक हो, हो जाया करते थे, उसके पहले तो कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स प्रॉपरली हो नहीं पाता था। rjd सरकार में आई तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी हुए, रिजल्ट भी हुए और नियुक्ति पत्र भी मिली और वो लोग ज्वाइन भी किए टीचर्स और सैलरी भी उठाए। तेजस्वी जी बड़े अच्छे से कहते थे झट और पट वाली बात, तो सब कुछ तो हो ही रहा था अच्छे से, मिशन 60 चल रहा था, उसके पहले तो ये सब नहीं हो रहा था। तो क्रेडिट तो तेजस्वी जी को मिलेगा ही। अगर आप बहाली की नौकरी की बात करें तो क्रेडिट सोनली तेजस्वी जी को मिलेगा, क्योंकि तेजस्वी जी नहीं थे तो क्यों नहीं ये सब नियुक्ति पत्र मिला, क्यों नहीं टीचर्स का एंट्रेंस एग्जाम हुआ, दरोगा का होता था क्वेश्चन पेपर लीक हो जाता था। जब तेजस्वी जी सरकार में आए ये सब चीज बंद हो गया और इसीलिए हम लोग इस सरकार, इस सरकार में बहुत अच्छे से काम किया है।
हर विभाग में अच्छे से काम किया है। तो सही बोले मनोज झा, जहां जिस बिहार के विकास के लिए, जिस ह्यूमन रिसोर्स की डेवलपमेंट के लिए हम लोग नौकरी दिए, तो हम लोग चाहेंगे कि उस बिहार, उस सरकार की हत्या हो। एकदम सही मनोज झा ने कहा है।
लेकिन तेजस्वी जी ने अचानक सरकारी कार्यक्रम में जाना क्यों बंद कर दिया nitish kumar के साथ? कल राजभवन के प्रोग्राम में वो नहीं गए, आज भी जो पटना में कार्यक्रम था उसमें तेजस्वी जी नहीं दिखाई दिए।
मैं कल देख रही थी चैनल में ही, उसमें यह भी बताया जा रहा था तेजस्वी जी व्यस्त हैं, उनका कुछ कार्यक्रम अलग था, इस वजह से वो नहीं गए। वो तो लगातार जा रहे हैं, हो सकता है कभी वो व्यस्त हो तो वो नहीं जा पाए, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
जी, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं कि आप आप अभी भी इस बात को लेकर के कोई क्लैरिटी देने की स्थिति में नहीं है कि बिहार के अंदर nitish kumar जो हैं उनके साथ आपका संबंध बना हुआ है या नहीं।
देखिए, हम लोग तो लगातार ही सरकार में काम कर रहे हैं और जिस तरह की अनर्गल बयानबाजी अभी मैं नीरज कुमार जी का सुनी, मुझे भी अच्छा नहीं लगा। सीधा सीधा इल्जाम, इतने अच्छे तरीके से एग्जाम हुए, कम समय में एग्जाम हुआ, रिजल्ट निकला, और ये लोग इल्जाम क्या लगा रहे हैं नीरज कुमार जी जमीन के बदले में।
हम्म।
अरे वो उनको शिक्षकों से ना बात करना चाहिए था।
इसका जवाब दिया ना अनुप्रिया जी ने, उन्होंने कहा आपके नेताओं ने nitish kumar के लिए अनर्गल बातें कही।
इस तरह का इल्जाम लोग हंसेंगे, बिहार की जनता अगर सुनेंगे भी तो उन्हें हंसी आएगी कि जबरदस्ती का इल्जाम थोपा जा रहा है।
कह रहे हैं कि आपके लोगों ने, आपकी पार्टी के नेताओं ने nitish kumar के बारे में खराब बातें कही, पापी जैसे शब्द इस्तेमाल किए।
किसने पापी जैसे शब्द का इस्तेमाल किया सौरभ जी?
अभी अनुप्रिया जी ने बताया।
कि, किसने किया? मैंने तो नहीं सुना किसी चैनल पे, मैंने किसी को पापी बोलते हुए नहीं सुना। अभी मैं तेजस्वी जी का बयान जरूर सुनी कि वो आदरणीय है और आदरणीय रहेंगे, पापी तो किसी ने नहीं कहा।
हम्म।
ये सब बेवजह का इल्जाम है।
अनुप्रिया जी बताइए, इतनी बड़ी बात आपके नेता ने उनके लिए बोल दी क्यों?
शिवानंद तिवारी जी ने मैंने जो बयान सुना है और मैंने देखा है चैनल के माध्यम से ही, मैंने देखा कि शिवानंद तिवारी जी ने कुछ कहा है और मुझे लगता है कि नहीं होनी चाहिए। अगर आप सवाल भी पूछ रहे हैं, सवाल से भी आप फैसला भी ले रहे हैं, तो इतनी हड़बड़ाहट, इतनी छटपटाहट नहीं होनी चाहिए। कल तो आपने सवाल ही पूछा है, अभी भी आप इंतजार कर रहे हैं। मैं फिर कहती हूँ कि आश्वासन और पेशोपेश की स्थिति में आप हैं तो थोड़ा मुझे लगता है कि अपनी भाषा की मर्यादा का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर कहूंगी, अगर हमारे नेता पर सीधा वार कीजिएगा तो हम jdu के प्रवक्ता और jdu के सिपाही होने के नाते कतई भी इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।
तो खुलकर मीडिया वॉर चल गई आपके और उनके बीच में। एजया जी,
देखिए, कौन क्या बोल रहा है उसका जवाब तो वो वही देंगे। हम लोग की पार्टी तो लगातार काम कर रही है। हम लोगों ने, हम तो जब तेजस्वी जी खुद कह रहे हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी आदरणीय है, आदरणीय रहेंगे, तो जब नेतृत्व ही कहे तब तो बात वहीं पे खत्म हो जाती है।
अच्छा देखिए एजया जी, मैं बड़ी खबर दे रहा हूं आपको। jdu के प्रवक्ता ने इल्जाम लगाया कि rjd के लोगों को नौकरी के बदले जमीन लेने की आदत है। इस बीच खबर आ रही है कि दिल्ली के कोर्ट ने 9 फरवरी को राबड़ी देवी को, मीसा भारती को नौकरी के बदले जमीन मामले में पेश होने का आदेश दिया है। समन जारी हो गए, 9 फरवरी को बुलाया है ईडी की चार्जशीट पर कोर्ट ने संज्ञान लिया है इस बात का और राबड़ी देवी और मीसा भारती दोनों को उन्होंने पेश होने के लिए आदेश दिया है। 9 फरवरी को दिल्ली के कोर्ट ने यह आदेश जारी किया है। एजिया जी,
देखिए, ये ईडी तो लगातार हमको लगता है पिछले 6-7 सालों से ईडी का आना जाना राबड़ी देवी आवास में बना हुआ है। कभी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाता है, कभी 2 साल के लिए बंद हो जाता है, फिर ईडी वाले को जगाया जाता है बीजेपी के द्वारा और फिर ईडी को भेजा जाता है। अब जब कुछ निष्कर्ष निकले, क्या पता चला, क्या निकला, हम लोग भी 7 साल से जानने को इच्छुक है।
नहीं देखिए ना, इतने सियासी उठापटक के बीच ये आदेश आया है।
आखिर बार-बार ईडी जा रही है बीजेपी के दबाव में आकर के राबड़ी आवास में, मिल क्या रहा है, कौन से सबूत मिल रहे हैं, जरा हम लोग के सामने भी तो बताएं ईडी वाले।
जब खर्च, जब चर्चाएं ये हैं कि आपकी सरकार गिर रही है, जब सरकार गिर रही है उस वक्त ऐसा समन आया है।
अब ये तो एक पुरानी बात हो गई है, ईडी का समन आना, ये कोई समन जरूर करते हैं लेकिन मिलता क्या है ये बताते नहीं ईडी वाले। ये तो सिर्फ परेशान कर रहे हैं।
धनंजय जी,
ये तो बीजेपी के हाथ की की मुट्ठी के अंदर में है, उनके इशारों पे काम करते हैं बेचारे ईडी वाले भी मजबूर हैं।
धनंजय जी उत्तर दें इस बात का। वो कह रहे हैं आपने परेशान करने को ईडी ने लगा रखा है।
सौरभ जी, मैं दर्शक नहीं बन के रह सकता,
केंद्र में बीजेपी का
नहीं राज
मैं
सरकार है, बाकी
सौरभ जी
निकल रहा हूँ अब।
है, अगर उनको आजाद छोड़ दिया जाए तो ईडी का राबड़ी आवास
सौरभ जी
श्याम सुंदर जी, मैंने एक सेकंड, श्याम सुंदर जी, आ, मैंने आपसे
में जाना पड़ेगा।
नहीं, बहुत ज्यादा हो गया, अब इतना 40-40 मिनट बैठ के नहीं रह सकते केवल।
सवाल किया था, आपका फोन कटा हुआ था उस वक्त। नहीं नहीं नहीं, आप, मैंने अभी आपसे बात करने की कोशिश की, आपका फोन नहीं लगा था तब, इसलिए बात नहीं हो पाई। आप बुरा मत मानिएगा, मैं तो आया था आपके पास, मैं तो, हम तो सब जानना चाह रहे हैं, आप बता दें इस वक्त की परिस्थिति क्या है।
आपको टोक रहे थे श्याम सुंदर जी।
श्याम सुंदर जी।
परिस्थिति तो क्रिस्टल की तरह साफ है सौरभ जी। अब आप लोग जिस तरह से इन लोगों की बातों में उलझे हुए हैं, राष्ट्रीय जनता दल के पास कुछ बोलने को है नहीं, वो क्या बोलेगा? जो दुलत्ती पर दुलत्ती खा रहा है नीतीश कुमार जी का, और फिर भी दंडवत है सत्ता के लालच में, अभी भी उनको लग रहा, लग रहा है कि शायद सत्ता बच जाए, तो सत्ता के इन लालची लोगों के बीच में बिठा करके हम लोग दर्शक बने हुए हैं। तो बिहार तो दर्शक बनना नहीं चाहता था, पहले भी गलती हुई थी, पहले भी हम लोगों ने नीतीश कुमार जी को समझाया था और बताया था कि आप किसके साथ जा रहे हैं, और हमारे नेता ने महीनों पहले से कहा कि उनको वापस आना पड़ेगा। आज देखिए वो हो रहा है, तो वापस तो आना बिहार के लिए शुभ है, और हम लोगों का कमिटमेंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ जो है वो है। अब राष्ट्रीय जनता दल के पास तो कई तरह की बातें हैं, उनके पास तो उनका राजनीतिक चरित्र जो है वो खुल करके सामने आ रहा है।
नहीं
तो ईडी सीबीआई को गाली जितना दे ले जवाब नहीं दे पाते हैं, गाली भले देते हैं, उनके पास जाने की हिम्मत नहीं होती है। कोर्ट का संज्ञान इनको मजाक लगता है, कोर्ट को भी एक लोग कटघरे में खड़ा करते हैं। तो इन लोगों के साथ नीतीश कुमार जी कैसे इतना दिन बिता लिए, यही बड़ी बात है। और अगर सुबह का भूला शाम को घर आ रहा है तो इसमें क्या दिक्कत है?
नहीं, अच्छा, आप नीतीश जी को सुबह का भूला बता रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ये लोग दुलत्ती पे दुलत्ती खा रहे हैं, तो इस पूरे प्रकरण में सत्ता का लोभी कौन दिख रहा है? कौन सत्ता के लिए इधर उधर भाग रहा है?
अब ये तो यह तो स्पष्ट है ना कि अगर राष्ट्रीय जनता दल को थोड़ा भी स्वाभिमान होता, वो जो खुद को कृष्ण के वंशज कहते हैं, आज कृष्ण के जो जो उनके वंशज है, वास्तव में उनके स्वाभिमान के साथ लालू प्रसाद यादव खिलवाड़ कर रहे हैं। बेटे के और परिवार के सत्ता के लिए इस तरह से वो अपने स्वाभिमान को बेच देंगे और क्या क्या बात बोलते हैं, सामाजिक न्याय का मसीहा और कर्पूरी ठाकुर और जेपी और लोहिया। लोहिया जिसने कभी सत्ता की परवाह नहीं की, जिसने कभी सत्ता को छूने की कोशिश नहीं की, कर्पूरी जो सादगी और त्याग की प्रतिमूर्ति थे, इन सबों को केवल बेचने का काम और कृत्य देख लीजिए सामने क्या है। तो सत्ता के लालच में कौन अंधा है?
आपको याद है ना nitish kumar जी ने आपकी पार्टी के नेता के लिए क्या कहा था जीतन राम मांझी जी के लिए कि ये कौन है, इनको हमने इन, इस, इसको तो हमने मुख्यमंत्री बनाया।
नहीं, याद है, याद है और उसके लिए याद है और उसके लिए nitish kumar जी ने हमारे नेता से बाजाबते सॉरी भी बोला। ये खबर भी आप लोगों ने चलाया।
जी आ,
हवाई जहाज में मुलाकात हुई और नीतीश जी ने बार बार आग्रह करके बुलाया और सॉरी बोला।
नहीं ठीक है, ठीक है। ये आप लोगों के लिए इतना आसान होगा कि किसी को माफ कर देना, किसी के कुछ कहने पर दोबारा उसको, जनता ने तो ये देखा ना उस वक्त, जनता ने तो ये देखा एक,
नहीं नहीं नहीं, स्पेसिफिक स्पेसिफिक उस बात के लिए, उस बात उस बात की टीस है और रहेगी, लेकिन
नहीं मैं उस पर, आपने माफ कर दिया, ठीक है, अच्छी बात है। आपके नेता जीतन राम मांझी जी ने nitish kumar के के मानसिक संतुलन पर सवाल उठाया था। आपने ये कहा था कि ये अपने आपे में नहीं है। अब आपने कहा था कि इनको कोई जहर दे रहा है, इनको कोई दवा खिला रहा है, इनको कोई और चला रहा है।
जी बिल्कुल, और हम सौरभ जी और हम उस पर कायम हैं। आपने पूरा खेल देखा होगा, हमारा इशारा जिनकी ओर था, आज वो जनता दल यूनाइटेड से लगभग किनारे हैं, जिनके साथ लालू प्रसाद जी खेल कर रहे थे और जो पूरा खेल था, और जो जो ये लोग कह रहे हैं ना कि nitish kumar जी को क्या हुआ, nitish kumar जी को खाने की तैयारी थी।
हम्म
लालू प्रसाद यादव जी का इतिहास रहा है कि वो जिनके साथ जाते हैं, जो उनके सहयोगी होते हैं, उनको वो पूरी तरह से नेस्तो नाबूद कर देने का प्रयास करते हैं।
हम्म तो इस सब का विलेन आप Lalu Yadav को बना रहे हैं कि Lalu Yadav Nitish Kumar को खाने की तैयारी कर रहे थे।
और
जय यादव जी,
निश्चित तौर पर
देखिए, जब को, कोई उपाय नहीं मिलता है ये लोग को तो ये लालू प्रसाद यादव जी को विलेन बना देते हैं। लालू प्रसाद यादव तो सामाजिक नेता है, कर्पूरी ठाकुर के विचारों पे चलने वाले हैं। आप लोगों ने ही फंसाया, ईडी ईडी को भी बीजेपी वाले भेज रही है, सीबीआई को भी बीजेपी वाले भेज रही है, तेजस्वी यादव को तंग किया जा रहा है, राबड़ी देवी को तंग किया जा रहा है, मीसा भारती को तंग किया जा रहा है।
अरे Lalu Yadav परिवार के नेता हैं, Lalu Yadav जाति के नेता हैं, ऐसा क्यों बोलते हैं? कर्पूरी और जेपी को कम से कम मत आप कमतर बताइए।
तो ये अप, अपना दोष अपने पे लीजिए ना।
और सब परिवार अगर रहिएगा, सब परिवार अगर राजनीति करे, सिंगापुर से ट्वीट हो रहा है और पूरा परिवार उसमें शामिल रहेगा तो कहाँ जाएगा?
इतनी अच्छी से सरकार हम लोग की चल रही थी, इतनी अच्छी सरकार चल रही थी, अभी मैं सुन रही हूँ तरह तरह के इल्जाम लगाए जा रहे हैं।
नहीं नहीं, पूरे परिवार के लोग अगर सत्ता के केंद्र में रहेंगे तो ईडी सीबीआई कहाँ जाएगा भाई?
अरे rjd, मैं तो कहूंगी कि तेजस्वी जी रोजगार पुरुष के रूप में जाने जा रहे हैं, जाने लगे हैं।
आप करिएगा खेल, आप जमीन लिखवाइएगा, आप लोगों को लूटिएगा, आप सबसे पैसा ठगिएगा, आप सत्ता का दुरुपयोग करिएगा, सत्ता आपके पास ईडी क्यों नहीं जाती एजिया जी?
जिस तरह से वो इतने सारे लोगों को नौकरी दी है, लोग उन्हें कह रहे हैं रोजगार पुरुष, इससे बड़ी उपाधि क्या हो सकती है तेजस्वी जी के लिए? मात्र एक इल्जाम लगा देने से कुछ मिला नहीं तो लालू प्रसाद यादव समाजवादी नेता है, उन पे इल्जाम लगा दो। गरीब गुरबा की आवाज है, उन पे उन पे इल्ज़ाम लगा दो।
अरे भाई समाजवाद शब्द को इतना छोटा मत कर दीजिए भाई।
गरीब लोग गरीब लोग कुचले रहे, दबे रहे, लालू प्रसाद यादव को ही दबा दो, उन्हीं को जेल में बंद कर दो।
परिवारवादी कहिए, जातिवादी कहिए, अप, अपराधियों के सरगना कहिए, भ्रष्टाचार के सबसे बड़े चेहरे कहिए, भ्रष्टाचार का ब्रांड एम्बेसडर बना देना चाहिए आप लोगों को।
तेजस्वी जी गरीब के मुद्दे उठाते हैं, तेजस्वी जी को बंद कर दो। ये तो एक बहाना है। सबसे ज़्यादा करप्ट नेता और एमएल एमएलए एमपीज अगर किसी में है तो वो तो nda में है। nda गठबंधन को आप खंगार के देखिए, मोर देन 45 परसेंट आएँगे जिन पे करप्शन के चार्ज।
चलिए, खुलकर आप देख रहे हैं क्या क्या कहा जा रहा है, किन किन शब्दों से नवाजा जा रहा है एक दूसरे को। कभी एक तरफ होते हैं, दूसरी तरफ होते हैं, कभी एक चोर हो जाता है, कभी दूसरा भाई हो जाता है। तो बिहार में तो इस वक्त यही चल रहा है। इसका तो ये तो जनता को देखना पड़ेगा, बिहार की जनता को किस पर कितना भरोसा करे। बहुत शुक्रिया, लेकिन आप लोग आए हमारे साथ। धनंजय जी, श्याम सुंदर शरण जी, अनुप्रिया जी, अजय जी, बहुत धन्यवाद आपका। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन लगातार बिहार की इस बड़ी खबर पर बने हुए हैं।